हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस बेहतरीन सेशन में। आज हम लोग बात करने वाले हैं ये जो अंतिम 30 दिन हमारे पास बच रहे हैं। देखो एक महीने 3-4 दिन हमारे पास है ना, 8 दिन मान के चलो, लेकिन हम इसको मोटा मोटा एक महीने मान रहे हैं। एक महीने इसलिए मान रहे हैं क्योंकि बहुत सारे चीजें ऐसी होती है जैसे पता लगा दिन में कोई काम लग गया, उस दिन पढ़ाई नहीं हो पाई या प्रॉपर नहीं हो पाई, एक आध घंटे ही पढ़ पाए। तो कुल एक महीने का समय हमारे पास है जिसमें हम अपने आप को पूरी तरीके से अपने एग्जाम के लिए झोंक देना चाहते हैं, लगा देना चाहते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में यही बात करेंगे कि इस अंतिम एक महीने में, अंतिम 30 दिन में क्या रणनीति होनी चाहिए हमारी, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए हमारी कि हम अपने एग्जाम को इस बार क्रैक कर जाएं, क्वालिफाई कर जाए ctet. ठीक है, तो आइए उसी स्ट्रैटेजी पर बात करते हैं। अंतिम 30 दिनों की आपकी क्या स्ट्रैटेजी होगी। शुरुआत एक पॉजिटिव थॉट से, और पॉजिटिव थॉट है कड़ी मेहनत आपको वहां पहुंचा देती है जहां अच्छी किस्मत शायद आपको पहुंचा दे ना। किस्मत के भरोसे जो लोग बैठे रहेंगे उनको सिर्फ उतना ही प्राप्त होगा जितना मेहनत करने वाले छोड़ देंगे। इसलिए अगर ये एक महीने आपने सही तरीके से यूटिलाइज कर लिया, सही तरीके से इस्तेमाल कर लिया, यकीन मानिए आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता है। 2025 का जो साल है ना, वो वैकेंसीज बहुत सारी आने वाली, बहुत सारी वैकेंसीज अलाइंड है, बहुत सारी वैकेंसी यूपी में, केंद्र में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, अदर स्टेट में तो आ भी रही है। अगर आप ctet क्वालिफाई कर लेंगे तो आप उन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल रहेंगे और 2025 आपका नौकरी का साल होगा। इसलिए ये वाला चांस ctet क्वालिफाई करिए ताकि 2025 वाला साल आपका नौकरी का साल हो और आप नौकरी ले लें। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं क्या क्या करना है। अब देखो, जब आप ctet की बात करते हैं तो सबसे पहले समझिए कि आपके एग्जाम में क्या क्या व्यवस्था है। जैसे कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, तो 150 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। कितना टाइम मिलेगा, 2.5 घंटे का समय मिलने वाला है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। 150 नंबर का आपका पेपर होने वाला है। ठीक है, ऑफलाइन मोड में एग्जाम है इस बार, निगेटिव मार्किंग है नहीं और सेक्शनल कट ऑफ भी नहीं, ये दोनों चीजें नहीं। ये तो आपके एग्जाम का पैटर्न है पूरा कि क्या क्या आपको फॉलो करना है, क्या क्या चीजें आपको मिलेंगी। ठीक है, अब सवाल ये है कि जब आप पढ़ रहे हैं लास्ट के एक महीने तो करना क्या है। जैसे दो चीजें, एक तो प्रैक्टिस है, एक है कंटेंट भी पढ़ना है। तो कंटेंट में सबसे अधिक ध्यान आप किस पर दे रहे हैं, सबसे अधिक ध्यान आप देंगे पेडागॉजी पर, चाहे वो किसी के, चाहे वो सीडीपी चैप्टर सॉरी सब्जेक्ट की बात हो, वहां पूरा पेडागॉजी पढ़ना ही है, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी। लेकिन जो आप सब्जेक्ट, जैसे आप इंग्लिश पढ़ रहे हैं, हिंदी पढ़ रहे हैं, संस्कृत पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं, ठीक है, इनकी पेडागॉजी भी बेहतरीन तरीके से पढ़िए, समझिए, उसके क्वेश्चन बनाइए, क्योंकि 50% तो तय है कि पेडागॉजी से क्वेश्चन आएंगे, लेकिन कई बार जो कंटेंट वाले क्वेश्चन है ना, उनको भी इस तरीके से पूछता है कि वो पेडागॉजी की रेंज में आते हैं। इसलिए मैंने यहां लिखा कि लगभग 60% क्वेश्चन तो यहीं से आने वाले हैं। इसलिए पेडागॉजी वाले पार्ट को बहुत स्ट्रांग करके चलिए।
सबसे अधिक क्वेश्चन वहां से मिलना है। पेडागॉजी जो सब्जेक्ट पेडागॉजी है और आपकी एक जनरल पेडागॉजी जो सीडीपी है, बहुत स्ट्रांगली इसको पढ़िए, रिवाइज करिए, इस पर क्वेश्चन बनाइए, ये आपको अच्छे अंक दिलाने में हेल्प करेगा, अच्छे अंक दिलाएगा, ठीक है। इसके अलावा क्या करना है, मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट, इससे बेहतर तो खैर कुछ हो ही नहीं सकता। मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस टेस्ट से बेहतर कुछ, जितने अधिक से अधिक मॉक आप दे सकते हैं, जितनी अधिक से अधिक प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, उतना ही आपके लिए फायदेमंद है। आपने वो कहावत सुनी होगी ना, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो अगर आप अपने आप को चाहते हैं कि एग्जाम तक अपने आप को आप परफेक्ट बना लें, तो आपको प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करनी पड़ेगी, अधिक से अधिक प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जितनी बेहतर प्रैक्टिस होगी, रिजल्ट उतना ही बेहतर एग्जाम में आपका आएगा। जहां से प्रश्न मिल रहा है वहां से प्रश्न सॉल्व करना शुरू करिए। बुक ले लीजिए, ऑनलाइन मॉक मिल रहा है वो ले लीजिए ना, कहीं पर भी जहां से भी आपको क्वेश्चन मिल रहा है क्वेश्चन जरूर बनाइए। बिना प्रश्नों की प्रैक्टिस किए एग्जाम में जाने की गलती मत करिएगा, ये ध्यान रखिए। प्रैक्टिस खूब करिए, खूब करिए। जब आप प्रैक्टिस करते हैं ना तो आपको पता चलता है कि क्या सही क्या गलत, कितनी चीजें अभी आपको सीखनी है, कितनी चीजें आपने बेहतरीन तरीके से सीख ली, कहाँ कहाँ अभी आपको और प्रैक्टिस की जरूरत है, ये भी आपको पता लगता है, ठीक है। इसलिए प्रैक्टिस जितने क्वेश्चन आप बना सकते हैं उतने क्वेश्चन बनाइए। नई चीजें जहां फंसी है वहां अपने टीचर संपर्क करिए, क्योंकि प्रैक्टिस क्लासेस यूट्यूब वगैरह पे चला रहे हैं हम लोग, तो वहां भी आप आएंगे तो वहां क्वेश्चन अपने पूछिए ना। यूट्यूब क्लासेस ज्वाइन करते रहिए लगातार। जैसे इंग्लिश की प्रैक्टिस के लिए आपको कब जुड़ना है, सुबह सवा दस बजे। इंग्लिश पेडागॉजी और ग्रामर की प्रैक्टिस के लिए हम लोग कब जुड़ते हैं, सुबह सवा दस बजे जुड़ते हैं, दस पंद्रह पर सेम चैनल पर ना, दस पंद्रह पर जुड़ते हैं। आपके एग्जाम तक ये प्रैक्टिस चलती रहेगी। अब तो धीरे धीरे मैराथन भी शुरू करेंगे, आपकी प्रैक्टिस जोर पकड़ेगी, ठीक है। प्रैक्टिस करिए। इसके अलावा और क्या करना है, पिछले साल के प्रश्न, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा बनाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करता क्या है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको ये हेल्प देता है, ये मदद करता है, आपको पता चलता है किस तरीके के प्रश्न पूछने का ट्रेंड है, यानी ctet आपका किस तरीके का प्रश्न पूछ रहा है। जैसे कंटेंट तो सबने सेम पढ़ रखा है, थियरी तो सबने सेम पढ़ रखी है, लेकिन क्या क्वेश्चन पूछने का तरीका कुछ अजीब है? क्या ऐसा तो नहीं कर रहा है कि वो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है, सीधे हाथ से कान नहीं पकड़ रहा है, हाथ घुमाकर कान पकड़ रहा है? तो हमको वो अप्रोच पता चलता है। तो जब हम एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हमारा दिमाग वहां जाता है कि ये ऐसे भी पूछा जा सकता है, या इसके पूछने का ये भी मतलब हो सकता है। वो प्रैक्टिकल अप्रोच आपके अंदर डेवलप हो जाता है। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर सॉल्व करिए। क्या क्या करना है, पेडागॉजी हर सब्जेक्ट की बेहतर तरीके से पढ़िए, कंटेंट तो आप पढ़ेंगे ही, पेडागॉजी बेहतर तरीके से पढ़िए, जितना बेहतरीन तरीके से पढ़ सकते हैं क्वेश्चन बनाइए, मॉक टेस्ट दीजिए, प्रैक्टिस टेस्ट सॉल्व करिए, इवैल्यूएशन अपना करिए, एनालिसिस करिए अपने आप को। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ताकि आपको पैटर्न पता चले, कितना हार्ड, कितना टफ, कितना इजी क्वेश्चन का लेवल है वो पता चले आपको, ठीक है। ये तीन चीजें आप जरूर करिए बचे हुए एक महीने में। और रिवीजन साथ साथ अपने जो भी आपने पढ़ा है थियोरेटिकल पार्ट वो रिवाइज भी जरूर करते रहिए। लेकिन दो घंटे रिवीजन के लिए दिया है तो कम से कम चार से पांच घंटे प्रैक्टिस के लिए दीजिए ही दीजिए, तब तो काम होगा, अन्यथा टफ सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, इसलिए प्रैक्टिस पर अधिक से अधिक जोर देना है। उम्मीद है कि ये चीजें आपको काम आने वाले हैं, अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आपके लिए बहुत उपयोगी होंगी। फॉलो करिए, प्रैक्टिस टाइम टेबल बना लीजिए अच्छे से, खूब प्रैक्टिस करिए ना, टाइम टेबल लेकिन एक प्रॉपर बनाइए, कंटेंट कब पढ़ेंगे, रिवाइज कब करेंगे और फिर क्वेश्चन बनाने का क्या क्या समय रहेगा, फिर क्वेश्चन एनालाइज करेंगे कितने सही कितने गलत, जो गलत हुए वो किस चैप्टर से हैं तो मुझे उस चैप्टर को एक बार रिवाइज करना है। यही पैटर्न रख के चलिए, निश्चित तौर पर विश्वास करिए आपका रिजल्ट आपकी उम्मीद से कहीं ज्यादा बेहतर होगा इस बार। और आने वाला साल जो वैकेंसी का साल है उसके लिए आप एलिजिबल रहेंगे और एक वैकेंसी क्रैक क्रैक करेंगे और नौकरी आपको आपकी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए। Thank you, thank you so much, best of luck.